बिहार की 40 की 40 सीटे हमारा एंडिया गड़बंदन जीतेगा और देश में 400 सीटे जीतने का जो लक्षे है इमानदारी से मैं बोलू मुझे कई बार ये लक्षे छोटा भी लगता है बहुत खुपसीरती से आपने प्रशन पूछा था कि पता चल जाए कि मेरे पास कौन-कौन सी सीटे है ये गड़बंधन की घोशना नहीं है क्योंकि गड़बंधन में हम लोग हमेशा से थे पर चुनाओ को लेकर लोगसबा चुनाओ को लेकर आज जब सीटों का बटवारा हो चुका है गड़बंधन का स्वरूप पूरी तरीके से तैयार हो चुका है आधनिया नरेंद्र मोधी जी का हिर्दे से आभार प्रकट करता हूँ उन्होंने हमेशा जिस प्रकार गड़बंधन के भीतर मेरा सन्रक्षन किया लोग जन्शक्ती पार्टी राम विलास को उचित मान सम्मान देने का हमेशा कारे किया मेरे नेता अधनिय रामविलास पास्वान जी को जिस तरीके से उन्होंने अपने साथ ही अपने दोस्त की तरह उनके रहते वे और उनके जाने के बाद भी जिस तरीके से उनके मान सम्मान को हमेशा उंचा करने का काम किया ऐसे में लोग जन्शक्ती पार्टी रामविलास का हर एक कारे करता आज खास्तोर पर हमारे प्रधान मंत्री जी का धन्यवाद करता है क्योंकि आज पुना एंडिये के साथ जो हम लोग का पुराना गड़बंदन रहा है जिस गड़बंदन के तहट दो-दो बार हम लोग सबा और दो-दो बार हम लोग विधान सबा का चुनाओं पिछले दस सालों में हम लोग लड़ चुके हैं आज पुना उस गड़बंदन को एक नई मजबूती देने का कारे किया मैं भरती जन्ता पाटी के राष्टिया अध्यक्ष आधनिय जेपी नडड़ा जी किंद्र ग्रह मंत्री आधनिय अमिशा जी का भी विशेश तोर पर धन्यवाद करूंगा जिन्होंने एक बड़े भाई की भूमी का पाटी के तमाम हितों को पाटी की तमाम चिनताओं को पाटी के तमाम कंसंस को ना सिफ अक नॉलेज किया बलकि एडरस करने का भी काम किया आज जब हम लोग गड़बंधन ये गड़बंधन की घोशना नहीं है क्योंकि गड़बंधन में हम लोग हमेशा से थे पर चुनाओ को लेकर लोगसबा चुनाओ को लेकर आज जब सीटों का बटवारा हो चुका है गड़बंधन का स्वरूप पूरी तरीके से तैयार हो चुका है तो इस मौके पर मैं केंद्रे ग्रह मंत्री आदनी अमिश्शा जी का आदनी जेपी नड़ा जी का भी अपनी तरफ से अपनी पार्टी के हरे कारे करता की तरफ से उनका भी मैं धन्यवाद करता हूँ आने वाले दिनों में लोग जन्शक्ती पार्टी रामविला सिर्फ और सिर्फ एक ही लक्षे के साथ इस रण में उतरेगी कि बिहार की 40 की 40 सीटे हमारा इंडिये गड़बंधन जीतेगा और देश में 400 सीटे जीतने का जो लक्षे है इमानदारी से मैं बोलू मुझे कई बार ये लक्षे छोटा भी लगता है और ये ओवर कॉन्फिडेंस नहीं है ये जब आप गाउं गाउं जाते हैं घर घर जाते हैं और क्योंकि हाल फिलहाल के दिनों में ना से बिहार में बलकि विबिन और राजों में भी पार्टी के कारिक्रमों में मैं गया हूँ ये मेरा विश्वास वहां से आता है कि ये 400 का लक्ष ना सिर्फ हम लोग पार करेंगे बलकि बिहार में जो पिछली बार एक सीट किसी कारणवर्ष हमलों की रह गई थी इस बार 40 की 40 सीटे एंडिये का ये गड़बंधन मिलकर जीतेगा सर 24-2014 का जो फर्मूला था उसको लेकर उसको लेकर कुछ आप बता पाए हकीकत है मैं पुना मैं दोराता हूँ जो मैं बार बार मैं कहता हूँ कि मैं गड़बंधन धर्म की मर्यादा को तोड़ूँगा कि मैं कोई भी बात सारुजनिक आप लोग के साथ पहले कर लूँ जबकि गड़बंधन और आप लोगों ने देखा है कि हमेशा से 2014 में भी गड़बंधन के तमाम साथियों ने बैठ कर इसकी गोशना की पंदरा में भी विदान सबा के चुनाओं में भी हम लोगों ने ऐसा ही किया 19 में भी ऐसा ही रहा 20 में भी ऐसा ही रहा मुझे लगता है बहुत जल गड़बंधन के तमाम साथि वो सब एक साथ बैठ कर ना सिर्फ सीटों की बलकि सीटों का चैन भी हो चुका है उसकी भी गोशना हम सब साथ मिलकर करेंगा एक स्वाला है कि जो गुसरा खेमा है आप लोग का क्या वो इस गड़बंधन का हिस्सा है या नहीं है भाई मुझे नहीं पता कि वो गड़बंधन का हिस्सा है नहीं है नहीं वो मेरी चिंता में है हाँ इतना मैं कहा दूँ कि मेरे पास किसी का कोटा नहीं है मेरी जो सीटे हैं वो सिर्फ मेरी है गड़बंधन में कौन है वो है कि नहीं कौन है नहीं बाकियों का दो मुझे पता हिए वो है कि मुझे नहीं पता बढ़ा मेरे पास किसी के कोटे की सीटे नहीं है इसको कौन से सीटें मिलेगी, डिसाइड हो चुक है, फॉर्मल अनॉस्मेंट बाकी है, बाकी सारी चीज़े डिसाइड हो चुक है, चिराग जी एक सवाल यह है, कि अब इसकुमार के साथ भी आपको एक मंच पे खड़ा रहना होगा, एक मंच साजा करना होगा, क्या इसके ल कई बार कई मौकों पर हर किसी ने अपनी अपने मतों को अलग रखकर गड़बंधन के हित में, राष्ट हित में फैसले लिये हैं, ऐसे में आज की तारिक में जब मैंने कहा कि 40 की 40 सीटे जीतनी हैं, उसमें यकीनन भारतिय जनता पार्टी की एक एहम भूमी का है, मेरे मु इस गड़बंधन के जितने भी और घटक दल हैं, उन सब की एक एहम भूमी का है, ऐसे में हम सब को एक मंच पर आकर, एक जुटता दिखा कर, 40 की 40 सीटे हम लोग जीते, उस और हम लोग को कारे करना होगा, और तबी हम लोग 400 का जो लक्षे है, उसको हम लोग पूरा कर पा यह अब, क्योंकि अब सीटों का बटवारा हुआ है, और बहुत खुबसीरती से आपने प्रशन पूछा था कि पता चल जाएगी मेरे पास कौन कौन सी सीटे है, बढ़ा, जो भी सीटे लोग जन्शक्ति पार्टी रामलास के पास आई हैं, उन में कौन प्रत्याशी होगा यह पार्टी बैठ कर इसका फैसला लेगी, पार्टी का संसदी अबोड इसका फैसला लेगा, और वो भी मुझे लगता है, इस जस्ता मैटर आफ ताइम बिकॉज अब अधी सूछना, मुझे लगता है जल्द आएगी, तो बहुत जल्द यह सारी बाते भी साजा की है, जिवार राजी सीटी से समयास लेगा, पुना मैं दोराता हूं, अब हम लोग का लक्ष किस तरीके से NDA 400 सीटे जीते, जिसमें बिहार का सबसे महत्वोन योगदान है, 40 मजबूत सीटे हमारा प्रदेश देता है, अब एक एक सीट पे कैसे हम लोग जीत को हासल करें, और न सिर्फ जीत एक बड़ी जीत पिशली बार 19 में भी आपने देखा होगा हर सीट पर हम लोग का मारजन कितना खुबसूरत था उस बड़े मारजन की जीत और मेरे मुख्यमंत्री जी के इस गड़बंदन में आने से यकीनन ये बात तो हुई है कि जीत का जीत का जो मारजन है व और एक बड़ी जीत की ओर एंडिये गड़बंदन बिहार में और देश में अगरसर होगा ये विश्वासर देखा है